मुरली अमरित की धारा है धारा जो देती दुखों से किनारा मुरली अमरित की धारा है धारा जो देती दुखों से किनारा पूले जीवन में हो जाए शिव बाबा मुरनी में समझाए पूले जीवन में हो जाए शिव बाबा मुरनी में समझाए ओम शानती आज की तारिक है पांच तीन दोहजार तेज़ की अव्यक्त मुर्ली रिवाइज डेट 10.1.1994 मदुवन अव्यक्त बाप दादा एक पॉइंट शब्द को तीन रूपों से समरिती वह सबरूप में लाना यहीं सेफटी का सादन है बिशफ क्लियानकारी बाप दादा अपने सरव मास्टर बिशफ क्लियानकारी बच्चों को देख रहे हैं हर एक बच्चे का इस ब्रामन जीवन का लक्षे अतीश रिष्ट है हर एक नमबर वन पुर्शाद करने का लक्षे रखते हुए आगे उड़ते जा रहे हैं लक्षे सभी का नमबर वन का है लेकिन लक्षन नमबर वार है तो लक्षे और लक्षन दोनों में अंतर क्यों है ज्यान दातां बाप भी एक है योग की विदी भी एक है दिब्वे गुंधार्न करने का सहज परत्यक्ष प्रमान साकार ब्रमा बाप भी एक है सेवा के सादन और सेवा की विदी सिखाने वाला भी एक है मुख्य बात है पढ़ाई और पालना दोनों ही देने वाला एक और एक नंबर है फिर भी प्रत्यक्ष जीवन में लक्षन नंबर वार क्यों ये तो सबी स्वेम को अच्छी तरह से जानते ही हो कि लक्षन धारन करने में मैं किस नंबर में हूँ नंबर वार होने का विशेश अधार है एक ही शवत पॉइंट पॉइंट सबरूप को अनुभब करना दूसरा कोई भी संकालप बोल वा करम बेर्थ है उसको पॉइंट लगाना अर्थात बिंदी लगाना तीसरा ग्यान की वा धारना की अनेक पॉइंट को मनन करसब प्रती वा सेवा प्रती समय पर कारिया में लगाना तो शबद एक ही पॉइंट है लेकिन तीनों सबरूप की पॉइंट को समय पर समरिती में सब रूप में लाना इसमें अंतर पड़ जाता है समरिती सब को रहती है लेकिन समरिती को सब रूप में लाना इसमें नंबर वाफ हो जाते हैं कई वार वाफ दादा सभी बच्चों को देखते हैं कि समरिती में बहुत होश्यार होते हैं ऐसा होना चाहिए, वह सोचते भी रहते हैं, यह right है यह wrong है, यह ग्यान भी emerge होता है, ग्यान अर्थात knowledge और knowledge is light, knowledge is might कहां जाता है, तो जहां light भी है, might भी है, वहां यह होना चाहिए, नहीं होता, क्या सोचते हैं कि बाब दादा यह कहते तो हैं, बनना तो है, ग्यान तो यह है, लेकिन उस समय मेरे में क्या है, वह चाहिए चाहिए में ही रह जाता है, इसका अर्थ है कि ग्यान को light और might के रूप से समय परमानकारिये में नहीं लगा सकते, इसको कहा जाता है, समर्थी में हैं लेकिन सभरूब में लाने की शक्ती कम है, जब light अर्थात रोशनी है कि यह wrong है, यह right है, यह अंदकार है, यह परकाश है, यह ब्यर्त है, यह समर्त है, तो अंदकार समझते भी अंदकार में रहना, इसको ग्यानी वा समझदार कहेंगे, ग्यानी नहीं तो क्या हुए भगतब अधूरे ग्यानी रांग समझते हुए रांग कर्मों के वासंकलपों के बा सब भाब संसकार के बशीबुत हो जाए तो इसको क्या कहा जाएगा उसका क्या टाइटल होना चाहिए बाब दागा समय की गती को देख सभी बच्चों को बार बार अटेंशन दिलाते हैं अटेंशन शबद को भी डबल अंडरलाइन करा रहे हैं कि ये प्रकर्ति की थमोगुनी शक्ती और माया की सुक्षम रायल समझदारी की शक्ती अपना कार अथिवर्गती से कर रही है और करती रहेगी प्रकर्ति के विक्राल रूप को जानना सह जाए लेकिन भिन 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 विक्राल हल्चल में अचल रहना इसमें और अटेंशन चाहिए माया के अती सुक्षम सुभरूप को जानने में भी दोखा खा लेते हैं माया ऐसा रायल र परिवर्तित कर देती है जो रियल समझ को महसूसता की शक्ती को गाइब कर देती है जैसे कोई जादू मंतर करते हैं ना तो परवश हो जाते हैं ऐसी महसूसता शक्ती गाइब करने की रॉयल माया रियल को समझने नहीं देती है होगा बिलकुल रॉंग लेकिन माया की च्छाय कि बशिबुत होने के करन रांग को राइट समझते और सिद्ध करने में माया के सुप्रीम कोड का वकील बन जाते हैं तो वकील क्या करते हैं जूट को सच सिद्ध करने में हुशार होते हैं सच को सच सिद्ध करने में भी होते हैं लेकिन जूट को सच सिद्ध करने में हुशा होते हैं इसलिए बाब दादा अटेंशन को डवल अंडर लैन करा रहे हैं मैं सूस्ता शक्ति को परिवर्थ करने की सुक्षम सब्रूप की माया की छाया से सदा अपने को सेफ रखो क्योंकि विशेश माया का सब्रूप विशेश इस सब्रूप में अपना कारिय कर रहा है, समझा अभी क्या करेंगे, केरफुल रहना, अगर कोई भी विशेष आत्माय इशारा देती हैं, तो अच्छी तरह से माया की इस चाया से निकल बाप की छतर चाया में अपने को विशेष मन बुद्दी को इस छतर चाया के सहारे में लाओ, क्योंकि मन में नेग्टिव भाव और भावना पैदा करने का विशेष माया का परभाव चल रहा है और जैसे कोई सीजन होती है ना तो सीजन से बचने के लिए उसी प्रमान विशेष अटेंशन रखा जाता है जैसे बारिश आएगी तो च्छाते, रेन कोट आदी का अटेंशन रखेंगे, सर्दी आएगी तो गरम कपड़े रखेंगे, अटेंशन देंगे ना, तो मन और बुद्धी के उपर परवाब नहीं पड़े, इसके लिए पहले ही सेफटी के सादन, बिशेश अपनाओ, वो बिशेश सादन ह बहुत सहज, पहले भी सुनाया है, एक ही पॉइंट शब्द है, सहज है ना, लंबा चोड़ा तो नहीं सुनाया ना, कहते रहते हैं, हाँ, मैं आत्मा बिंदू हूँ, जोती रूप हूँ, लेकिन उसमें टिकते नहीं हैं, लगाना चाते हैं पॉइंट लेकिन लग जाता ह है, क्वेश्चन मारक और अस्चारिय की निशानी, पॉइंट लगाना सहज, या अस्चारिय की निशानी, बख क्वेश्चन मारक की निशानी, क्या सहज है, बिंदी लगाना सहज है ना, फिर क्वेश्चन और अस्चारिय में क्यों चले जाते हैं, इस बिदी को अपनाओ, सीजन है जूट सच सिद होने का और जूट सत्य से विसपस्ट और अकर्शन वाला होगा जैसे आज कल का फैशन है ना जूटी चीज कितनी अकर्शन वाली होती है उसके आगे सच्चे की वैल्यू कम हो जाती है रियल सिल्वर देखो और वाइट सिल्वर देखो क्या सुंदर लगता है। रियल सिल्वर काला हो जाएगा और वाइट सिल्वर सदा चमकता रहेगा। तो अकर्शन वाइट करेगा या रियल करेगा तो सीजन को पहचानो माया के सबरूप को पहचानो पर करती के तमोग उनके भिन भिन रंगत को पहचानो एक है जानना दूसरा है पहचानना जानते जादा हो पहचानने में कभी गलती कर देते हो कभी राइट कर देते हो अभी क क्या करेंगे सेफ रहेंगे ना फिर ये नहीं कहना कि हमने तो समझा नहीं ऐसा भी होता है क्या ये क्या क्या नहीं चलेगा अभी तो फिर भी बाब थोड़ा थोड़ा रहम करता थोड़ा थोड़ा कदम उठाता है लेकिन फिर क्या और क्यूं कोई नहीं सुनेगा ऐसा नहीं वैसा ये बकालत नहीं चलेगी, जज़ बनो, माया का बकील नहीं बनो, मज़ा बहुत आता है जब बकालत करते हैं अनुभबी तो सब हो ना, अनुभब होता है ना, सुन सुन कर साक्षी हो, हर्शित होते रहते हैं, अच्छी तरह से समझा, पांड़बों ने, शक्तियों ने समझा, टीचर्ज ने समझा, सभी हाँ हाँ तो कर रहे हैं, फोटो निकल रहा है, हाँ का, तीसरी सीजन zijn विशेश कमज़ोरी के सभाव संसकार संबंद संपर्क में आना इसकाविस्तार भी बहुत बड़ा है वो आज नहीं सुनाएंगे कई बच्चे कहते हैं, क्या करें पहले तो था ही नहीं अभी पता नहीं क्या हो गया है ये संसकार मेरे में था ही नहीं अभी आ गया है इसका कारण और इसकी विदी का विस्तार फिर कभी सुनाएंगे अच्छा चारों और के बाप दादा के महावाक्य सुनने और धारन करने वाले चात्रक बच्चों को सरब सब्जेक्ट को समरिती के साथ सबरूप में लाने वाल समीब आत्माओं को सदा ग्यान के हर बात को लाइट और माइट के सबरूप सेकारिय में लगाने वाले श्रिष्ट आत्माओं को सदा लक्षे और लक्षन समान करने वाले बाप के ग्यानी तु आत्मा बच्चों को सदा बाप की छतर चाया में रहने वाले माया की चाया से स इमर में लाने वाले ऐसे विशीष आतमाओं को बाप दादा का याद प्यार और नमस दे दादियों से मुलाकात शक्ती सेना तिबरगती से चल रही है ना सेना को बाप दादा के साथ साथ आप निमित आतमाओं भी चलाने के निमित हो बाप तो सदा साथ है और सदा ही फिर भी बाप दादा की श्रेष्ट बुजाएं तो है ना बाप शक्ती देते हैं बाप माइट रूमे हैं लेकिन निमित समझाने के लिए माइक तो आप निमित हो कितनी मजे की बाते सुनते हो खेल लगता है ना खेल है ना खेल खेल में विजई बनाना ही है ये तो गरंटी है ही लेकिन बीच बीच में ये खेल देखने पढ़ते हैं तो थकते तो नहीं होना हंसते खेलते प्यार करते और कराते चलते कोई भी ऐसी बात सुनते तो दिल से क् निकलता वह डृमा वह हाई डृमा हाई नहीं निकलता वह डृमा वह वह करते हुए सबी को बहए बनना ही है ये सब पार करना ही है अच्छा अव्यक्त बाप दादा की परसनल मुलाकात विजे हमारा जनम सिध अधिकार है इस निश्चे और नशे से निर्विगन स्थिति का अनुभव करो जैसे उंचे से उंचा बाप है ऐसे हम आत्माएं भी उंचे से उंची स्रिष्ट आत्माएं हैं यह अनुबब करते हुए चलते हुए क्योंकि दुनिया वालों के लिए तो सबसे स्रिष्ट उचे से उचे हैं, बाप के बाद देवताएं लेकिन देवताओं से उचे आप ब्रामन आतमाएं हो, फृिस्टे हो ये दुनिया वाले नहीं जानते, देवता पद को इस ब्रामन नहीं कहेंगे उंचा अभी का ब्रामन जीवन है देवताओं से भी उंचे क्यों हो उसको तो अच्छी तरह से जानते हो ना देवता रूप में बाप का ग्यान इमर्ज नहीं होगा परमातम मिलन का अनुखब इस ब्रामन जीवन में करते हो देवताई जीवन में नहीं ब्राम कभी कभी नहीं क्योंकि बाप अभिनाशी है और अभिनाशी बाप जो ग्यान देते हैं वह समरिती दिलाते हैं वह भी अभिनाशी है कभी कभी नहीं तो यह चेक करो की सदा यह नशा रहता है बह कभी कभी रहता है मजा तो तब आएगा जब सदा रहेगा कभी रहा कभी नहीं रहा तो कभी मजे में होंगे कभी मुझे हुए रहेंगे तो अभी अभी मजा अभी अभी मुझ नहीं सदा रहे जैसे यह स्वास सदा ही चलता है न यदि एक सेक्ट भी श्वास रुख जाए या कभी-कभी चले तो उसे जीवन कहेंगे तो इस ब्रामन जीवन में निरंतन मजे में हो अगर मजा नहीं होगा तो मुझेंगे जरूर तो माताएं सदा मजे में रहती हो शक्तिया होना साधारन तो नहीं हो या घर में जाती हो तो साधारन माताएं बन जाती हो नहीं सदा यह है याद रहे कि हम शक्तिया हैं हद के नहीं हैं बेहद के विशव खल्यानकारी हैं शक्तियां अर्थात असूरों के उपर विजे प्रापत करने वाली शक्तियों को कहते ही हैं असूर संहारनी अर्थात आसूरी संसकार को संहार करने वाली तो सभी शक्तियां ऐसी बहादुर हो और पांडब अर्थात विजई पांडब कभी यह नहीं कह सकते की चाहते नहीं है लेकिन हार हो जाती है क्योंकि आदा कलब हार खाई अभी विजे प्रापत करने का समय है तो विजे के समय पर भी यदी हार खाएंगे तो विजे कब बनेंगे इसलिए इस समय सदा विज्योरी बिजे जनमसित अधिकार है, अधिकार को कोई छोडते नहीं लढ़ाई जगडा करके भी लेते हैं, और यहां तो सह्ज मिलता है, बिजे अपना जनमसित अधिकार है, अधिकार का नशाबा खुषी रहती है, ना हद के अधिकार का भी कितना प्राइम मनिश्टर को भूल जाएगा क्या कि मैं प्राइम मनिश्टर हूँ, सोएगा, खाएगा तो भूलेगा क्या कि मैं प्राइम मनिश्टर हूँ, तो हद का अधिकार और बेहद का अधिकार कितना भी कोई भूलाए भूल नहीं सकता, माया का काम है भूलाना और आपका क क्योंकि समझ है ना कि विजे और हार क्या है हार के भी अनुभवी है और विजे के भी अनुभवी है तो हार खाने से क्या हुआ और विजे प्रापत करने से क्या हुआ दोनों के अंतर को जानते हो इसलिए सदा विजे ही हैं और सदा रहेंगे क्योंकि अभिनाशी बाप और अ अधिकारी हम आतमाएं हैं यह सदा इमर्ज रूप में रहे ऐसे नहीं हैं तो बने तो हैं जानते तो हैं ऐसे नहीं प्रैक्टिकल में हैं जो जानते हैं वही निश्चे का चलते हैं तो हर करमें विजे का निश्चे और नशा हो नशे का अधार है ही निश्चे निश्चे कम तो नशा कम इसलिए कहते हैं निश्चे बुद्धी विजयी तो foundation क्या हुआ निश्चे में कभी-कभी बाले नहीं बनना नहीं तो अंत में result के समय वी प्राप्ति कभी-कभी की होगी फिर पस्चाताप करना पड़ेगा अभी प्राप्ति है फिर पस्चाताप होगा तो प्रा नहीं है यह निश्चे हो कर लेंगे दिलासे पर नहीं चलो कर तो रहें है न और क्या होगा हो ही जाएंगे नहीं अभी होना है गेंगे नहीं है जब दूसरों को चैलेंज करते हो कि शवास पर कोई भरोसा नहीं औरों को ग्यान देते होना तो पहले स्वेंब को ग्यान दो कभी करने वाले हैं या अब करने वाले हैं तो सदा विजे के अधिकारी आतमाई हो विजे जनमसिद अधिकार है इस समरिती से उड़ते चलो निश्चे अटल है, कोई टाल नहीं सकता, अच्छा, अब सभी ऐसी कमाल करके दिखाओ, जो हर स्थान विजेई अर्थात निर्विगन हो, कोई भी विगन ना आए, विगन आएंगे, लेकिन हार नहीं होनी चाहिए, तो जहां विजे है, विगन हट जाएगा, तो हो, लेकिन स्वेम निर्विगन बनो, औरों को भी निर्विगन बनाओ, ऐसी कमाल दिखाओ, करना ही है, करेंगे, देखेंगे नहीं, गेगे कहेंगे, माना, निश्चे में परसेंटेज है, सब ये खुशकवरी सुने की सभी छोटे बड़े सेंटर्स निर्विगन हैं, किस परकार का विगन आ ही नहीं सकता, दूसरे के विगन को भी मिटाएंगे, विजयी बनेंगे, ऐसा समाचार आए, कहां से भी कोई विगन का समाचार ना आए, ऐसे नहीं कहना कि हम तो ठीक हैं, ये करते हैं, हम क्या करें, तीन मास विजयी रह करके दिखाओ, तीन मास में ही पता पड़ जाएगा सभी हां करते हो तो ये कमाल करके दिखाओ अच्छा मीठे मीठे सिकला दे बच्चों परती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मोर्निंग रोहानी बाप की रोहानी बच्चों को नमस्ते हम रोहानी बच्चों की रोहानी बाप दादा को बरी प्रेम बरी नमस्ते शुक्रिया बाबा शुक्रिया बाबा शुक्रिया बाबा इस मीठी मीठी मुर्ली के लिए बर्दान एक बाब के लब में लबलीन रह सरब बातों से सेफ रहने वाले माया प्रूफ बाब जो बच्चे एक बाब के लब में लबलीन रहते हैं बेसहज ही चारों और के बाइबरेशन से वायू मंडर से दूर रहते हैं क्योंकि लीन रहना अर्थात बाफ समान शक्ती शाली सरब बातों से सेफ रहना लीन रहना अर्थात समाया हुआ रहना जो समाय हुए हैं वही माया प्रूफ हैं यहीं हैं सहज प्रशार्थ लेकिन सहज प्रशार्थ के नाम पर अलवेले नहीं बनना अलवेले पुर्शार्ती का मन अंदर से खाता है और बाहर से वे अपनी महिमा के गीत लाता है सलोगन पूरवजपन की पोजीशन पर सिथित रहो तो माया और परकर्ती के बंदनों से मुक्त हो जाएंगे पूरवजपन की पोजीशन पर सितित रहो तो माया और प्रकर्टिक के बंदनों से मुक्त हो जाएंगे ओम शान्ती